हेलो दोस्तों, एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको दो फेस वॉश के बारे में जानकारी देने वाला हूं। एक Ahaglow, दूसरा tonenglo। और इन दोनों फेस वॉश का नाम सुनकर आप समझ ही रहे होंगे कि इन दोनों फेस वॉश का जो काम है वो लगभग समान है, पर दोनों फेस वॉश की अगर एमआरपी की बात करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको इन दो फेस वॉश के बारे में ही जानकारी देने वाला हूँ कि आखिर इन दोनों फेस वॉश का कैसे यूज करना होता है, इन दोनों फेस वॉश का कंपोजिशन क्या होता है, इन दोनों फेस वॉश के यूज़ करने से फ़ायदे क्या होते हैं, क्या इनसे नुकसान हो सकता है और इन दोनों फेस वॉश में कौन सा फेस वॉश बेहतर है। रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आप पूरा देख लीजिएगा, दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा जिससे कि ये जानकारी उन तक भी पहुँचे। मैं आपका दोस्त नितिन एक बार फिर इस चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं और आपके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करता हूं। दोस्तों अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानकारी ले लेते हैं इन दोनों फेस वॉश के बारे में। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं फेस वॉश की एमआरपी की जानकारी के साथ। तो आप देख सकते हैं कि ये दो पैक जो आप देख रहे हैं, ये टोन एंड ग्लो है और ये ahaglow face wash है। और पैकिंग देखकर आप समझ ही गए होंगे ये इतना बड़ा पैक है, ये इतना छोटा पैक है, तो किसकी एमआरपी ज़्यादा होनी चाहिए। जाहिर सी बात है कि इस फेस वॉश की एमआरपी ज़्यादा होनी चाहिए, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर मैं tonenglo face wash की एमआरपी की बात करूंगा तो ये 100 ग्राम का पैक है और इसकी जो करंट एमआरपी है वो है तीन सौ पैंसठ रुपये। अगर आपको वीडियो में क्लियर दिख जाए, तीन सौ पैंसठ रुपये इस फेस वॉश की एमआरपी है। वहीं पे अगर मैं ahaglow पैक की बात करूंगा तो ये पैक है 50 ग्राम का और इसकी अगर मैं एमआरपी की बात करूंगा तो तीन सौ पच्चीस रुपये इस फेस वॉश की एमआरपी, अगर आपको वीडियो में दिखता है तब। दोस्तों आप समझ सकते हैं ना कितना ह्यूज डिफरेंस है दोनों की एमआरपी में। tonenglo 100 ग्राम का पैक आपको तीन सौ पैंसठ रुपये में मिल रहा है, ahaglow 50 ग्राम का पैक आपको तीन सौ पच्चीस रुपये में मिल रहा है, मतलब 50-50 का डिफरेंस है। और इन दोनों फेस वॉश को आप ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं, आप इसको मेडिकल स्टोर से भी खरीद सकते हैं। पर यह भी ज़रूरी जानना है कि आखिर इन फेस वॉश को किसको यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन फेस वॉश के भी बहुत सारे साइड इफेक्ट होते हैं जो मैं आगे बात करूँगा। बाकी अगर मैं इन दोनों फेस वॉश के कंपोजिशन की बात करूँगा तो इन दोनों फेस वॉश का जो कंपोजिशन है वो सेम है। अगर आप ग्लाइकोलिक एसिड की बात करेंगे तो इस फेस वॉश में भी ऐड किया गया है, वो इस फेस वॉश में भी ऐड किया गया है। अगर आप सोडियम लॉरिल सल्फेट की बात करेंगे तो वो दोनों फेस वॉश में ऐड किया गया है। इसके साथ ही साथ अगर मैं बात करूं एलोवेरा की तो वो इसमें भी ऐड किया गया है, वो इसमें भी ऐड किया गया है। इसके अलावा जो भी कंपोजिशन है वो सेम ही है, लगभग दोनों फेस वॉश में समान, आ, कंपोजिशन ऐड किया गया है। और इनके फ़ायदे की भी अगर मैं बात करूँगा ना तो सेम है। अगर मैं इनके फ़ायदे की बात करूँ, जब आप इनको परचेज़ करेंगे तो आप खुद भी उस पर देख सकते हैं, इस पर मेंशन ही किया गया है कि ये दोनों फेस वॉश नॉन कॉमेडोजेनिक होते हैं। मतलब अगर आप इनका यूज़ करते हैं तो इनसे स्किन पोर्स क्लॉग नहीं होते हैं, पिंपल से निकलने का खतरा नहीं रहता है। तो इन फेस वॉश को एक्ने प्रोन स्किन वाले, ऑयली स्किन वाले लोग ईजिली यूज़ कर सकते हैं और यूज़ भी करते हैं, डॉक्टर के द्वारा प्रेस्क्राइब भी करे जाते हैं, काफ़ी अच्छे रिजल्ट इनके देखने के लिए मिलते हैं। बाकी इनका अगर आप यूज़ करते हैं तो जो डेड स्किन सेल्स हमारी स्किन पर होते हैं, जिनकी वजह से स्किन पर, अ, गंदगी, अ, जमा हो जाती है, स्किन पोर्स क्लॉग हो जाते हैं, पिंपल्स बढ़ जाते हैं, तो डेड स्किन सेल्स को भी ये रिमूव करने में मदद करते हैं दोनों फेस वॉश।
और स्किन को रेजोनेट रखते हैं और स्किन टोन और स्किन टेक्सचर को इम्प्रूव करते हैं। मतलब दोनों फेस वॉश के अगर मैं फ़ायदे की बात करूंगा तो सेम है। जब आप परचेज़ करेंगे तो आप अपने आप से भी इन दोनों के कवर पे ही मेंशन किया जाता है, आप इजीली पढ़ सकते हैं और आप इन दोनों का कंपेयर भी कर सकते हैं। साथ ही साथ इन दोनों फेस वॉश की एक विशेषता और भी है कि ये दोनों फेस वॉश पैराबेन फ्री होते हैं, तो डॉक्टर के द्वारा ये सेंसिटिव स्किन वालों के लिए भी प्रेस्क्राइब किए जाते हैं और सेंसिटिव स्किन वाले लोग भी इनका यूज कर सकते हैं। दोस्तों पर मैं बात करूं कि आखिर इन दोनों फेस वॉश में कौन सा फेस वॉश बेहतर है एज पर कस्टमर फीडबैक, तो मैं एक कस्टमर का रियल फीडबैक बता रहा हूं। वो कस्टमर पहले ahaglow face wash use करता था, क्योंकि इसकी एमआरपी बहुत ज़्यादा है, तो वो एमआरपी के चलते टोन एंड ग्लो पर शिफ्ट हो गया, क्योंकि इन दोनों का कंपोजिशन सेम है और इन दोनों का काम करने का तरीका भी सेम है और इनके फ़ायदे भी सेम है। पर जब उसने एक से दो पीस टोन एंड ग्लो को यूज़ किए तो उसने फीडबैक दिया कि इसका यूज़ करने के बाद उसके चेहरे पर इरिटेशन ज़्यादा हो गई। पहले जब वो ahaglow यूज़ करता था तो जो दिन में वो दो बार फेस वॉश से अपना चेहरा धुलता था, इसके यूज़ करने के बाद उसको इरिटेशन नहीं होती थी। पर जब उसने टोन एंड ग्लो यूज़ करना शुरू किया तो इसके यूज़ करने के बाद उसके चेहरे पे इरिटेशन बढ़ गई। और ये मैं आपको उसका रियल फीडबैक बता रहा हूँ। दोस्तों बाकी अगर मैं बात करूँगा कि इनके साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं और किसको इसका यूज नहीं करना चाहिए। इन दोनों फेस वॉश में ग्लाइकोलिक एसिड को यूज़ किया गया है और ग्लाइकोलिक एसिड स्किन को ज़्यादा ड्राई भी कर सकता है अगर आप लंबे समय तक यूज़ करते हैं तब। तो जो ड्राई स्किन वाले लोग हैं, ऐसा नहीं है कि वो इस फेस वॉश का यूज़ नहीं कर सकते, वो कर सकते हैं, पर लंबे समय तक अगर आप यूज़ करते हैं तो आपकी स्किन और ज़्यादा ड्राई हो सकती है, आपको इससे और ज़्यादा साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो ड्राई स्किन वाले लोग अगर आप इस टाइप के फेस वॉश यूज़ करना चाहते हैं जिसमें ग्लाइकोलिक एसिड होता है, सबसे पहले आप अपने डॉक्टर से सलाह लें, उसके बाद ही यूज़ करें, अदरवाइज आपको उसके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। साइड इफेक्ट की अगर मैं बात करूं तो रेड स्किन, स्किन इरिटेशन या फिर स्किन इचिंग की भी प्रॉब्लम आपको हो सकती है। और अब बात करें दोस्तों कि आखिर इन फेस वॉश का हमें कैसे यूज़ करना होता है जिससे कि हमें इसके बेहतर रिजल्ट देखने के लिए मिले, तो बहुत ज़्यादा रॉकेट साइंस आपको नहीं लगाना है, फिर भी एक तरीका है जिस तरीके से आपको इनका यूज़ करना होता है। सबसे पहले आपको अपने चेहरे को पानी से धुल लेना है, उसके बाद आपको सफिशियंट क्वांटिटी में फेस वॉश लेना है। और ये जो आपको इसमें माइक्रोन कैप्सूल दिख रहे हैं ना, दोनों फेस वॉश में आप देख रहे होंगे ये छोटे-छोटे जो आपको माइक्रोन कैप्सूल दिख रहे हैं, इनको आपको क्रश करना होता है, ब्रेक करना होता है। उसके बाद अपने चेहरे पर अच्छे से सर्कुलर मोशन में मसाज करनी होती है और एक से दो मिनट के लिए आपको फेस वॉश छोड़ना होता है। उसके बाद नॉर्मल पानी से आपको अपने चेहरे को धुल लेना होता है। और अच्छे रिजल्ट पाने के लिए आपको दिन में दो बार सुबह और शाम अपने चेहरे को धुलना होता है, जो इस पर मेंशन भी किया गया है। और कभी भी आप कोई भी फेस वॉश अपने चेहरे पर लगाते हैं तो अपनी स्किन के हिसाब से ही फेस वॉश चूज़ करके अपनी स्किन पर लगाइए। अगर किसी भी प्रकार की आपको इरिटेशन होती है, रेडनेस होती है या आपको एक्ने होते हैं, पिंपल्स होते हैं, तो तुरंत आपको फेस वॉश बंद कर अपने डॉक्टर से सलाह भी लेनी होती है, जिससे कि और ज़्यादा साइड इफेक्ट ना हो और आपको सही ट्रीटमेंट मिल पाए। और ये जानकारी आपको सही लगी तो वीडियो को शेयर कर देना, लाइक करना। धन्यवाद दोस्तों।